गर्मी काफी बढ़ रही है और इसी के साथ साथ कर्मी से जुड़े हुए हेल्थ प्रॉब्लिम्स भी एक आम शिकायत जो काफी लोगों को गर्मी के मौसम में महसूस होती है वो है आखों की तकलीफ आखों में खुजली होना आखों का लाल होना और कभी-कभी आखों का सूजना ये समर की काफी common complaints है हम पूरा दिन अपने computer desks पे आखों को strain देते रहते हैं स्कूल जाते हुए बच्चों को भी पढ़ाई की वज़े से आखों पे काफी stress होता है गेम खेले इसकी वज़े से आखों का stress और बढ़ जाता है गर्मी के मौसम में हवा का तापमान बढ़ता है इसकी वज़े से ये तकलीफ ज्यादा महसूस होती है इसलिए गर्मी में खास द्यान रखना चाहिए कि आप अपनी आखे ठंडे पानी से लगातार धोए दिन में चार पांच या उससे ज्यादा बार भी अगर आप अपनी आखे पानी से धोते हैं तो इसका बहुत फाइदा आपको महसूस होगा इसी के अलावा आप ऐसी चीजे खाए जिसे शरीर को ठंडक पहुचती है जैसे खीरा, सेब या बाकी सारे फल खाने से हमें बहुत ठंडक महसूस होती है आखो पर खीरे या टमाटर की स्लाइसिस रखना एक कॉमन प्राक्टिस है और इसकी वज़े से सबको बहुत ज़ादा सूधनिंग इफेक्ट महसूस होता है आखो पर आप काम करके या स्कूल से ठककर जब घर लोटते हैं तो एक पाँच या दस मिनिट का नैप ले इसके वज़े से आपकी आखों को रेस्ट मिलेगी और आप फिर से जब उठेंगे तो आप फ्रेश महसूस करेंगे काम के इलावा आखों का स्ट्रेंग जितना कम हो उतना कम रखे टीवी देखते वक्त इस बात का ध्यान रखे कि रूम में उजाला अच्छा हो ताकि आपके आखों पर जादा स्ट्रेंग ना आए गर्मी के मौसम में आखों का ख्याल रखना बहुत ही जरूरी है आखों में जब irritation होती है तो हमारा पूरा दिन बहुत ही ज़्यादा restless और irritated चले जाता है अगर आप अपनी आखों की care करेंगे तो आप healthy feel करेंगे और अपना दिन भी enjoy कर सकेंगे अपना ख्याल रखें यह वीडियो देखने के लिए शुक्रिया